चलो आज अपन first order reaction के लिए ग्राफ्स की बात कर लेते हैं। Graphs of first order reaction, इसमें से कुछ ग्राफ तो अपन ने पढ़ रखे हैं, उनको खटाखट खटाखट पढ़ लेते हैं अपन। फर्स्ट पढ़ेंगे अपन rate versus concentration of A, पढ़ा हुआ है, सीधी सी लाइन है ये, ठीक है भाई। जीरो ऑर्डर के लिए अलग तरीके की बन रही थी लाइन, स्ट्रेट लाइन हो रही थी वो, जबकि यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो हमारा क्या है, rate is equal to K A की पावर वन, ठीक है भाई। तो एक तरफ क्या आ गया, ये वाई एक, Y is equal to M X type का हो गया, तो वाई एक्सिस पर रेट ले लो, एक्स एक्सिस पर ए कंसनट्रेशन ले लो, स्ट्रेट लाइन आ जाएगी, ठीक है। और ये जो स्लोप होगा वो स्लोप किसको डिनोट करेगा, तो स्लोप करेगा हमारा टेंजेंट थीटा और के, ठीक है भाई। सेकंड प्लॉट देख लेते हैं, ठीक है। सेकंड प्लॉट हमारे को बनाना है रेट वर्सेस टाइम, ठीक है भाई। रेट वर्सेस टाइम के लिए जो इक्वेशन हमारे को ध्यान में आती है वो क्या है, R is equal to K A naught exponential minus K T. ये प्लॉट भी हमने डिस्कस किया हुआ पहले से। तो y is equal to M X, तो y is equal to M X, इसको मान लो, ठीक है। तो अपने क्या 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 करेंगे अपन, रेट इसको तो इधर ले लो, टाइम इसको इधर ले लो, ठीक है। और जब अपन ने वैल्यू t की वैल्यू जीरो रखेंगे तो उस कंडीशन में t की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो है। जीरो होने पर ये ये ए, ए ई की पावर जीरो है तो क्या हो जाएगा वन, और वन होते से क्या वाला स्लोप आ जाएगा हमारा R is equal to A naught, तो ये ए नॉट यहाँ पर आ जाएगा, टी की वैल्यू हाईएस्ट हो जाएगी, ठीक है। और फिर बाद में क्या होगा, टी की वैल्यू जब इनफाइनाइट रखेंगे तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, और जीरो हो जाएगी तो टाइम की वैल्यू क्या हो जाएगी, रेट धीरे धीरे डिक्रीज हो जाएगी और डिक्रीज होकर जीरो होगी। और ग्राफ कैसा बनेगा, एक्सपोनेंशियल, ये एक्सपोनेंशियल ग्राफ बनेगा, स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा क्योंकि एक्सपोनेंशियल है। क्लियर, ये ग्राफ अपन ने बात कर रखी है। Now next graph, आप लोग इसको पॉज करके उतारते जाना, मैं यहीं को और रब करके फिर मैं बनाता हूँ। Now third graph वो देख लेते हैं अपन, लॉग ए और टाइम के बीच में, ठीक है भाई। लॉग ए और टाइम के बीच में ये भी ग्राफ अपन ने डिस्कस किया हुआ है। तो हाईएस्ट वैल्यू आ जाएगी लॉग ए नॉट, और ये डिक्रीज होता हुआ ग्राफ आएगा, ये थीटा है ना, और ये स्लोप, तो स्लोप किसको बताता है, बता रहा है वो टेंजेंट थीटा और माइनस के अपॉन two point three zero three, ठीक है। यहाँ से एक चीज़ और पूछ सकता है वो, इसी को रिलेट करते हुए एक चीज़ और पूछ सकता है, थोड़ा सा डिफरेंस है, फोर्थ नंबर प्लॉट में अपन बना लेते हैं उसको। तो लॉग की जगह ले लीजिए एल एन, तो लॉग की जगह क्या आ जाएगा, एल एन ए नॉट, है ना। सेम प्लॉट बनेगा, सेम ग्राफ बनेगा, थीटा बनेगा। स्लोप जो होगा ना, अब वो स्लोप जो होगा वो क्या होगा, केवल और केवल माइनस के, two point three zero three नहीं आएगा, है ना, ये ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि एल एन और लॉग में डिफरेंस क्या है ये अपन जानते हैं। एल एन को लॉग में कन्वर्ट करने के लिए 2.303 से मल्टीप्लाई किया, लेकिन अगर अपन ने एल एन यानी कि लॉग की बेस ई ले लिया तो स्लोप जो होगा वो माइनस के होगा। तो ये कन्फ्यूज़न नहीं रखना हमने को, क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है ये हमारे को ध्यान से देखना, ठीक है भाई। ये फोर्थ नंबर। चलो फिफ्थ नंबर की बात करते हैं। Next plot concentration of A यानी कि रिएक्टेंट कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम, ठीक है। अच्छा ये वाला जो प्लॉट था वो भी अपने को वहाँ पर पड़ा हुआ है अपने, है ना, टाइम और ए के बीच में जीरो ऑर्डर reaction के अंदर। यहाँ पर जो इक्वेशन लेनी है वो A A naught exponential K dot T, ठीक है। तो टी की वैल्यू जब जीरो रखोगे तो वन हो जाएगा और ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए नॉट. और टी की वैल्यू जब इनफाइनाइट रखेंगे तो जीरो होगा टी की वैल्यू। और ये मेरा ग्राफ कैसा आएगा, ये, ठीक है भाई। टी की वैल्यू जब इनफाइनाइट रखोगे तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, और जीरो भी कैसा आएगा, एक्सपोनेंशियल, क्योंकि अपन ने एक्सपोनेंशियल की टर्म पढ़ी हुई, ठीक है। ये फिफ्थ नंबर, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं सिक्स नंबर। ये ग्राफ बनाना है हमारे को हाफ लाइफ और ए नॉट, हाफ लाइफ और ए नॉट के बीच में क्या ग्राफ बनेगा। तो यहाँ से जो इक्वेशन हमारे को दिखती है वो है T is equal to minus zero point six nine three upon K, यानी कि ए नॉट पर किसी तरह का कोई डिपेंड नहीं है। तो वहाँ पर लाइन कैसी आएगी, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन। जीरो ऑर्डर में कैसी आ रही थी, इंक्रीजिंग ऑर्डर वाली, है ना, इंक्रीजिंग लाइन आ रही थी, वो स्ट्रेट लाइन हो रही थी। क्लियर, ये सिक्स नंबर। चलो नेक्स्ट की बात करते हैं। ये ग्राफ बना रहे हैं अपन concentration of product versus time. अब कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट का मतलब ए गिव्स, अगर मैं बी मानूं तो कंसंट्रेशन ऑफ बी, ठीक है। और अपन को ये भी पता है कि ये जितने भी अपन बातचीत कर रहे हैं या जितना भी डिस्कशन किया है ग्राफ में, इंटीग्रेटेड रेट लॉ, सब इस तरह की reaction, तो वो केवल और केवल फॉलो किसके ऊपर हो रही है, A gives product type of reactions के ऊपर ही ये फॉलो हो रही है। और इस लाइन का क्या मतलब है, ये अगर आपने जीरो ऑर्डर reaction में पढ़ा है या वहाँ पर अगर अपन ने समझ, समझ लिया सारा, तो आपको पता चल रहा होगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ठीक है भाई। यहाँ पर भी अपन स्पेशल केसेस वगैरह की डिस्कस करेंगे, वो बाद में करेंगे, अभी तो है ना। तो जब अपनी कंसंट्रेशन ऑफ ए को अपन ए नॉट मानेंगे तो उस कंडीशन के अंदर यानी कि इनिशियल कंसंट्रेशन जब ए है तो उस समय पर बी की कंसंट्रेशन क्या है, जीरो। तो ये बी की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी इनिशियल टाइम पर, जीरो। क्लियर, ऑब्वियस सी बात है, है ना। और यहाँ से फॉर्मूला भी अपन अगर, अगर अपन निकालना चाहें तो वो भी निकालेंगे अभी अपन प्रोडक्ट का फॉर्मूला। तो ए नॉट कंसंट्रेशन, क्लियर। अब थोड़ी देर के बाद में अगर ये बी का है वो एक्स बन गए तो ए की कंसंट्रेशन कितनी बची, तो हम कहेंगे इनिशियल कंसंट्रेशन माइनस एक्स, ये होगा। तो इनिशियल कंसंट्रेशन माइनस एक्स, क्योंकि बी के प्रोडक्ट या बी के कंसंट्रेशन कुछ ना कुछ बन गई है। हमारे पास फॉर्मूला क्या है, A is equal to A naught exponential minus K T, यही है। अब यहाँ ए की वैल्यू रखो, कितनी रखेंगे अपन, ए नॉट माइनस एक्स, यहीं पर देखना है, is equal to A naught exponential K dot T. Clear है। ए नॉट को उधर ले जाओ, माइनस के साइन को भी ले जाओ, तो क्या आ जाएगा अपना x is equal to A naught one minus exponential minus K T, ये होगा। अब यहाँ टी की वैल्यू रखो, तो टी की वैल्यू जब अपन ने जीरो थी, ठीक है, तो उस कंडीशन में जीरो जीरो वन, ये पूरी value one, one minus one is equal to zero, और जीरो को ए नॉट से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, इसका मतलब एक्स भी क्या हो गया, जीरो। इसका मतलब फॉर्मूला भी सही है और हम ये जो सोच रहे हैं वो भी सही हो गया। तो मैथमेटिकल भी प्रूव हो गया, एक्सपेरिमेंटल भी प्रूव हो गया और जीरो वैल्यू आ गई, ठीक है। अब बात करते हैं t is equal to infinite, है ना। टी की वैल्यू जब इनफाइनाइट रखेंगे तो टी इनफाइनाइट, इनफाइनाइट तो ये भी इनफाइनाइट, इनफाइनाइट का मतलब ई की पावर, तो ये हो गया zero, one minus zero is equal to one, ये होगा। और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, x is equal to A naught. तो बिल्कुल सही बात है, इनफाइनाइट टाइम पर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ए नॉट के बराबर हो जाएगी क्योंकि कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी, है ना। और यहाँ पर जो ग्राफ बनेगा वो स्ट्रेट लाइन ना बनकर कैसा बनेगा, एक्सपोनेंशियल बनेगा। तो एक्सपोनेंशियल कैसा ग्राफ होगा, ये ऐसा, याद रह जाएगी बात। और कुछ देर के बाद में जाके first order reaction है, तो अपन ने ये बात कर रखी है कि x first order reaction never completes, ऐसी बात भी कर रखी है। इसको लिए थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, इसको कर्व दे सकते हैं, ठीक है भाई। तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम के बीच में भी हमारे को क्या पूछ सकते हैं, ये ग्राफ प्लॉट करवा सकते हैं, ठीक है भाई। तो ये छः सात तरीके के, ये सेवन्थ नंबर का ग्राफ है, ये छः सात तरीके के प्लॉट्स हैं और इनके बारे में डिस्कशन है, ठीक है भाई। Thank you.